Hi everyone, welcome back to my channel. आज हम पढ़ेंगे class 12 का fundamentals of Human Geography book का chapter number 8 transport and communication. इससे पहले के जितने भी चैप्टर्स हैं हम सारे पढ़ चुके हैं। प्लेलिस्ट गिवन है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप वहाँ से सारे चैप्टर पढ़ सकते हो। एंड अगर आपको नोट्स चाहिए तो मेरे Instagram ID पे आपको हैंड रिटन नोट्स मिल जाएंगे, लिस्ट का लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। तो गाइस चलिए आज के इस चैप्टर को हम शुरू करते हैं। Natural resources, economic activities and markets are rarely found in one place. Transport, communication, trade establish link between produce centers and consuming centers. जितनी भी चीज़ें हैं लाइक नेचुरल रिसोर्सेज हो गया, इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ हो गया और मार्केट्स हो गया, ये सारे एक प्लेसेस पे तो आपको कभी नहीं मिलेंगे। Transport, communication, trade establish link between producing centers and consuming centers. तो जो ट्रांसपोर्ट है, Communication है और ट्रेड है, ये क्या करता है? प्रोड्यूसिंग सेंटर और कंज्यूमिंग सेंटर, मतलब कि जहाँ से ये प्रोड्यूस होता है, जहाँ पे हम कंज्यूम करते हैं, इन दोनों के बीच में एक लिंक बनाता है, लिंक क्रिएट करता है। The system of mass production and exchange is complex. जो मास प्रोडक्शन है और एक्सचेंज का जो सिस्टम है वो काफ़ी ज़्यादा कॉम्प्लेक्स है। Each region produces the items for which it is the best suited. और हर रीजन में क्या होता है कि वो जिस चीज़ के लिए सूटेबल होता है वही चीज़ वो प्रोड्यूस करता है। जहाँ पे मतलब जो एरिया जिस चीज़ के लिए सूटेबल नहीं है वो उस चीज़ को कभी भी प्रोड्यूस नहीं कर सकता। लाइक अगर ये हमारा एरिया है, यहाँ पे हम कॉटन उगा सकते हैं तो हम यहाँ पे कॉटन ही उगा सकते हैं। यहाँ पे अगर हम धान की खेती करेंगे तो वो हमारा नहीं होगा। तो वैसे ये कि सूटेबल होता है तो वो रीज़न उस चीज़ को प्रोड्यूस करता है। ट्रेड और the exchange of such commodities relies on transportation and communication. तो ये सारी कमोडिटीज़ जो है, ये सारे जितने भी प्रोडक्शन होते हैं उनका क्या होता है कि ट्रेड होता है, उनका एक्सचेंज होता है। ये सारी चीज़ें जो ट्रेड और एक्सचेंज होती है किस पे डिपेंड करती है? ट्रांसपोर्टेशन पे या फिर Communication पे। Likewise, the high living standard and quality of life depend on efficient transportation, communication and trade. In earlier days, the means of transport and communication were the same. तो पहले के जो दिन थे उसमें क्या था कि जो ट्रांसपोर्ट था और Communication था दोनों सेम था। But today both have acquired distinct and specialized forms. But आज क्या है, इसका एक स्पेशलाइज्ड फॉर्म है। Transport provide the network of links and carriers through which trade take place. Transport क्या प्रोवाइड कराता है? नेटवर्क ऑफ लिंक्स, बहुत सारा लिंक प्रोवाइड करता है जिसकी वजह से जो ट्रेड है वो होता है। तो जो अगला टॉपिक है हमारा, ये टॉपिक पहला है हमारा इस चैप्टर का ट्रांसपोर्ट। ट्रांसपोर्ट क्या है वो देखते हैं। हम तो बचपन से पढ़ते आ रहे हैं कि ट्रांसपोर्ट क्या होता है, एक जगह से दूसरे जगह जितनी भी चीज़ें एक्सचेंज होती हैं या फिर एक जगह से दूसरे जगह पे अगर कोई भी ह्यूमन बीइंग, कोई भी एनिमल जाता है उसे हम ट्रांसपोर्ट कहते हैं। इसमें देखते हैं क्या दिया हुआ, ट्रांसपोर्ट इज अ सर्विस और facility for the carriage of person and goods from one place to the another using humans, animals and different kinds of vehicles. तो हम बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट टाइप के व्हीकल्स का यूज़ करके, ह्यूमन मतलब खुद अपने आप को यूज़ करके, एनिमल्स का यूज़ करके जब हम एक जगह से दूसरी जगह जाते हैं या फिर कोई भी सर्विस प्रोवाइड कराते हैं तो क्या कहलाता है, वो ट्रांसपोर्ट कहलाता है। Such movements take place over land, water and air. तो ये जो मूवमेंट हो रहे हैं वो कहाँ पे होंगे, या तो जो लैंड है उस पर होंगे, जो वाटर है वहाँ होगा या फिर एयर में होगा। Roads and railways form part of land transport. Road और रेलवे क्या है, Land transport का पार्ट है, while shipping and waterways and airways are the other two modes. जहाँ तक कि हम देखें, बात करें वाटरवेज और एयरवेज का, तो ये दूसरे जो दो और ट्रांसपोर्ट है वो है। Pipelines carry materials like petroleum, natural gas and ores in liquefied liquidified form. और जो पाइपलाइन होते हैं वो क्या करते हैं, पेट्रोलियम, नेचुरल गैस, ये सारी चीज़ों को कैरी करते हैं एक जगह से दूसरी जगह इन लिक्विडिफाइड फॉर्म, ठीक है। जो आगे है वो हमारा moreover transportation is an organised service industry created to satisfy the basic need of society. तो जो ट्रांसपोर्टेशन है वो क्या है, एक सर्विस इंडस्ट्री है जो कि जो सोसाइटी है हमारी उसको सेटिस्फाई करती है, उसके जो नीड्स है उसको सेटिस्फाई करती है। It includes transport arteries, vehicle to carry people and goods and the organisation to maintain arteries and to handle loading, unloading and delivery. इसमें बहुत सारी जो ट्रांसपोर्ट आर्टरीज है उसमें क्या क्या होता है, पीपल्स कैरी होते हैं, गुड्स कैरी होते हैं, और जो चीज़ें हैं वो क्या होता है, लोडिंग होता है, अनलोडिंग होता है, डिलीवरी होता है। ये सारी चीज़ें किस में आती हैं, ट्रांसपोर्ट में आती हैं। Every nation has developed various kinds of transportation transportation for defence purposes. तो बहुत सारे जो नेशन ऐसे हैं जिसमें क्या होता है, ट्रांसपोर्टेशन डिफेंस पर्पसेस के लिए है। Assured and speeded transportation along with efficient communication promote cooperation and unity among scattered peoples. अब यहाँ पे एक दिया हुआ है what is transport network. Transport network क्या है, several places join together by a series of routes to form a pattern. तो इसमें क्या होता है, बहुत सारे प्लेसेस एक ही जगह पे एक लिंक से कनेक्टेड होते हैं, उसे हम कहते हैं ट्रांसपोर्ट नेटवर्क। जो अगला टॉपिक है वो हमारा मोड्स ऑफ ट्रांसपोर्टेशन। तो ट्रांसपोर्टेशन क्या होता है ये हमने देख लिया, अब कौन कौन से टाइप्स के ट्रांसपोर्टेशन है वो देखेंगे। The principal mode of world transportation as already mentioned are land, water and air. जो तीन प्रिंसिपल मोड है ट्रांसपोर्टेशन के पूरे वर्ल्ड में, वो पहला है लैंड, दूसरा वाटर एंड तीसरा एयर। अब जो चौथा है वो क्या है, तो वो है हमारा पाइपलाइन, जिससे कि लिक्विडिफाई फॉर्म में जो गैसेस होते हैं, जो चीज़ें होती हैं, मटेरियल्स होते हैं, वो ट्रांसफो सॉरी ट्रांसपोर्ट होते हैं एक जगह से दूसरी जगह। These are used for inter regional and intra regional transport and each one except pipelines carries both passenger and freight. तो जो ये है हमारा Land transport और Air Transport, इससे क्या होता है, इसमें पैसेंजर भी जाते हैं, फ्रेट भी जाता है, जो गुड्स होते हैं वो भी जाते हैं। The significance of a mode depends on the type of goods and services to be transported, cost of transport and the mode available. तो मोड्स किस पे डिपेंड करेगा कि जो गुड्स है वो किस टाइप का है। अगर बल्कि मटेरियल्स होंगे, बल्कि गुड्स होंगे तो वो Air Transport में अच्छे से नहीं जा पाएंगे, उनके लिए क्या चाहिए, उनके लिए Railways चाहिए। तो सर्विसेज जो होता है वो किस टाइप के हैं, तो कॉस्ट उसके अकॉर्डिंग उसका जो कॉस्ट होता है वो बताया जाता है, ठीक है। International movement of goods is handled by ocean ocean freighters.
जो इंटरनेशनल मूवमेंट होता है गुड्स का वो किस चीज़ के द्वारा होता है? ओशन के द्वारा होता है, वाटरवेज के थ्रू होता है। Road transport is cheaper and faster over short distances and for door to door services. जो रोड ट्रांसपोर्ट हो, रोड ट्रांसपोर्ट किस चीज़ के लिए चीपर है, सस्ता है एकदम, तो शॉर्ट डिस्टेंसेस के लिए। अगर हमें शॉर्ट डिस्टेंस कवर करना है तो उसके लिए रोड ट्रांसपोर्ट एकदम बेस्ट है, और डोर टू डोर सर्विस अगर प्रोवाइड करानी है तो। Railways are most suited for large volumes of bulky materials over long distances within a country. अगर किसी भी कंट्री में अगर हमें क्या करना है कि बल्कि मटेरियल्स को एक जगह से दूसरे जगह पे भेजना है तो उसके लिए अगर लॉन्ग डिस्टेंसेस कवर करना है तो उसके लिए रेलवे बहुत ही ज़्यादा सुटेबल है। High value, light and perishable goods are best moved by airways. Airways से हम क्या भेज सकते हैं? तो जो हाई वैल्यू वैल्यूएबल थिंग्स जो होते हैं और जो हल्के होते हैं उसे हम भेज सकते हैं। In a well managed transport system this various modes complement each other. इसके बाद जो आता है वो हमारा है Land transport. Land transport क्या है? Most of the movement of goods and services take place over land. बहुत सारे गुड्स और सर्विसेज का जो मूवमेंट होता है वो लैंड के थ्रू होता है। In early days human themselves were carriers. तो पहले के जो दिनों में हम देखें, जो बहुत पहले की बात कर ले हम, तो ह्यूमन बींग्स खुद कैरियर्स होते हैं। Have you ever seen the bride being carried on a palki by four persons? तो आप अगर हम बात कर ले तो बहुत, मतलब बहुत पहले की बात करें तो अभी तो ऐसा बहुत कम देखने को मिलता है। पहले क्या होता है कि जो दुल्हन जाती थी वो पालकी में जाती थी, डोली में जाती थी। और नॉर्थ इंडिया में जो चार लोग जो पालकी को उठाते थे, नॉर्थ इंडिया में उन्हें कहार बोला जाता है। Later animals were used as beasts of burden. बाद में क्या होना, एनिमल्स का यूज़ होने लगा, जो बहुत सारे ढोने के लिए जितने भी सामान होते हैं, जो सामान ढोने वाला होता है उसके लिए एनिमल्स का यूज़ होने लगा। Have you seen mules, horses and camels carrying loads of cargo in rural areas? जो रूरल एरियाज होता है उनमें अक्सर देखने को मिलता है जो म्यूल्स होता है, खच्चर होते हैं, हॉर्सेस, कैमल्स का यूज होता है जो सामान एक जगह से दूसरे जगह ले जाना होता है उसके लिए। With the invention of the wheel the use of carts and wagons become important. तो जब से व्हील का इन्वेंशन हुआ तब से क्या हुआ, कार्ट्स यूज होने लगा, वैगन्स यूज होने लगा। The revolution in transport came about only after the invention of the steam engine in the eighteenth century. तो जो रिवोल्यूशन हुआ ट्रांसपोर्ट में वो कब हुआ? तो जब स्टीम इंजन का इन्वेंशन हुआ एटीन सेंचुरी में तब। Perhaps the first public railway line was opened in 1825 between Stockton and Darlington in northern England in then onwards. आप इसे अपनी कॉपी में नोट कर सकते हो, नोट कॉपी में, कि जो फर्स्ट रेलवे था वो कब स्टार्ट हुआ, 1825 में, between Stockton and Darlington, North England. ठीक है, नॉर्थ इंग्लैंड में सबसे पहली बार जो रेलवे था वो स्टार्ट हुआ था 1825 में, और कहाँ से कहाँ के बीच में, तो ये Stockton and Darlington. And then onwards railways become the most popular and fastest form of transport in the nineteen century. Nineteen century में ये फास्टेस्ट फॉर्म हो गया Railways जो ट्रांसपोर्ट है उसका। ठीक है, It opened up continental interiors for commercial again farming, mining and manufacturing in USA. USA में ये सारी चीज़ों के लिए यूज़ होने लगा, फार्मिंग के लिए, माइनिंग के लिए, मैन्युफैक्चरिंग के लिए। The invention of the internal combustion engine revolutionized Revolutionized transport, sorry, road transport in terms of road quality and vehicles plying over them. Among the newer developments in land transportation are pipelines, ropeways and cableways. और जो नए नए जो नए नए डेवलपमेंट्स हुए Land transport में वो थे Pipelines, रोपवेज और cableways. Liquids like mineral oil, water, sludge and sewers are transported by pipelines. यहाँ पे लिखा हुआ है कि कौन सी चीज़ें हैं जो पाइपलाइन के थ्रू कैरी करी जाती है, तो वो है mineral oil, water, sludge and sewers. The great freight carriers are the railway. तो यहाँ थे the great freight carriers carriers are the railways, ocean vessels, barges, boats and motor trucks and pipelines. In general, the old and elementary forms like human porter, pack animals, cart or wagon are the most expensive mean of transportation and large freighters are the cheapest. तो पहले क्या होता था कि जो चीज़ें थी human porter like pack animal हो गया, कार्ट हो गया और वैगन हो गया, वो बहुत ही ज़्यादा एक्सपेंसिव ट्रांसपोर्टेशन होते थे। They are important in supplementing modern channels and carriers which penetrate the interior in large countries. In the densely populated district of India and China, overland transport still takes place by human porters and carts down or pushed by humans. अभी भी हमारा जो इंडिया है या फिर चाइना की बात कर ले तो यहाँ पे क्या होता है कि ये ये सारी चीज़ें यूज होती है, ह्यूमन पोर्टर्स यूज होते हैं और कार्ट डाउन यूज होता है। आगे है पैक एनिमल्स। पैक एनिमल्स क्या है? Horses are used as draught animal even in Western countries. Dogs and reindeer are used in North America, North Europe and Siberia to draw sledges over snow-covered ground. Mules are preferred in mountainous regions while camels are used for caravan movement in deserts. In India, bullocks are used for pulling carts. तो यहाँ पे उन सारी चीज़ों का दिया हुआ है कि हॉर्स कहाँ पे यूज़ होता है, डॉग्स कहाँ पे यूज़ होता है, रेनडियर। तो ये पैक एनिमल्स हैं। क्या थे? यही बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव थे। पहले हमने पढ़ा कि most expensive means of transportation थे ये। आगे हमारा रोड्स, तो ये हमारा लैंडवेज का ही है road. Road transport is most economical for short distances compare to railways. Railways के कंपेयर में अगर हम देखें तो रोड क्या है, बहुत ही ज़्यादा मतलब बेस्ट होता है शॉर्ट डिस्टेंस ट्रैवल करने के लिए। Freight transport by road is gaining importance because it offers door to door services. ये कितना इतना इंपॉर्टेंस इसको क्यों दिया जाता है, इतना रोड इतना इंपॉर्टेंस गेन क्यों कर रहा है, because door to door services. But unmetalled roads though simple in construction are not effective and serviceable for all season. लेकिन जो अनमेटल रोड्स होते हैं वो क्या होता है, वो इफेक्टिव उतना ज़्यादा नहीं होता है, सर्विसेबल नहीं होता है सारे सीजन में। अभी भी अगर हम बात कर ले हमारे रूरल इंडिया की, जो हमारा रूरल एरियाज है हमारे इंडिया का, वहाँ पे क्या है, अनमेटल रोड्स आपको बेसिकली अनमेटल रोड्स ही मिलेंगे, मेटल रोड्स बिल्कुल भी नहीं मिलेंगे। ये सिर्फ मेट्रोपॉलिटन एरियाज में ही ज़्यादातर मिलेंगे।
आगे हमारा during the rainy season this become unmotorable and even the metal ones are seriously handicap during heavy rains and floods. तो क्या होता है रेनी सीजन में तो आप यहाँ पे मतलब बहुत ही ज़्यादा वो हो जाता है अनमोटरेबल, यहाँ पे कोई भी मोटर व्हीकल्स नहीं चल सकता है, ऐसा कंडीशन होता है। एंड इवन हम अगर मेटल रोड्स की बात कर ले तो अगर बहुत ज़्यादा हैवी रेन रेनफॉल्स हो जाते हैं, फ्लड्स आ जाते हैं, तो ये भी क्या होता है सुटेबल नहीं होता है ट्रांसपोर्टेशन के लिए। In such condition the high embankment of rail tracks and the efficient maintenance of railway transport service is an effective solution. तो इस स्थिति में क्या होता है कि रेलवे ट्रांसपोर्ट सर्विस काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव सॉल्यूशन होता है। But the rail kilometre metres being small cannot serve the needs of vast and developing countries at the low cost. Roads therefore play a vital role in the nation's trade and commerce and for promoting tourism. क्या होता है ये रोड्स काफ़ी ज़्यादा मतलब एक बहुत ही अच्छा वाइटल रोल प्ले करता है किसी भी नेशन में, किसी भी कंट्री में, किस लिए, ट्रेड में, कॉमर्स में और टूरिज्म को प्रमोट करने के लिए, ठीक है। रोड बहुत ही ज़्यादा वाइटल रोल प्ले करता है। आगे जो है वो हमारा the quality of roads varies greatly between developed and developing countries because road construction and maintenance require heavy expenditure. तो जो क्वालिटी है रोड्स की अगर हम इसकी बात करें तो डेवलप्ड कंट्री और डेवलपिंग कंट्रीज में बहुत ज़्यादा डिफरेंट होता है रोड कंस्ट्रक्शन में, क्योंकि इसमें हैवी एक्सपेंडिचर ज़रूरत होती है, बहुत ज़्यादा खर्च आता है इसमें, इसलिए दोनों में बहुत ज़्यादा डिफरेंस भी होता है। In developed countries good quality roads are universal and provide long distance links in the form of motorways, autobahns, Germany and inter high interstate highways for speedy movement. तो जो डेवलप कंट्रीज होता है वहाँ क्या होता है, गुड क्वालिटी रोड्स होते हैं जो कि लॉन्ग डिस्टेंस लिंक बहुत ही अच्छा प्रोवाइड कराते हैं। Lorries of increasing size and power to carry heavy loads are common. और इसमें क्या होता है कि साइज़ बड़ा होता है, इसका जो पावर होता है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा होता है, तो इसमें हैवी मटेरियल्स अच्छे से जो होते हैं वो लोड होते हैं, एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसपोर्ट होते हैं। But unfortunately the world's road system is not well developed. But अगर हम बात करें तो पूरे वर्ल्ड की अगर हम बात कर ले तो उसमें रोड सिस्टम उतना ज़्यादा वेल डेवलप्ड नहीं हुआ है। The world's total motorable and road length is only about 15 million kilometre. पूरे वर्ल्ड्स का टोटल मोटरेबल रोड लेंथ कितना है, 15 million kilometre, of which North America account for 30%, जिसमें कि 30% अमेरिका का ही है, नॉर्थ अमेरिका का। The highest road density and highest number of vehicles are registered in this continent compared to Western Europe. इसमें क्या है, हाईएस्ट रोड डेंसिटी है वेस्टर्न यूरोप के कंपेयर में भी। ट्रैफिक फ्लोज, ट्रैफिक फ्लोज क्या है, traffic on roads has increase dramatically in recent year. पिछले कुछ सालों से क्या हो रहा है कि ट्रैफिक्स बहुत ज़्यादा मतलब सामने आ रहा है, बहुत ज़्यादा ट्रैफिक हो जाता है रोड पे। When the road network can not cope with the demand of traffic, congestion occurs.
City road suffer from chronic traffic congestion. City roads जो होते हैं उसमें भी काफ़ी ज़्यादा ट्रैफिक होता है। Peaks, high points and through low points of traffic flow can be seen on roads at particular time of the day. For example, peaks occurring during the rush hour before and after work. तो कब शुरू होता है ये ट्रैफिक? तो काम से पहले और काम के बाद में ये सबसे ज़्यादा जो सिटी एरियाज होते हैं वहाँ पे ट्रैफिक स्टार्ट होता है। Most of the cities in the world have facing the problem of congestion. बहुत सारे सिटीज़ है पूरे वर्ल्ड में जो कि इस कंजेशन का प्रॉब्लम फेस करना पड़ रहा है जिन्हें। आगे जो है वो हमारा थिंक ऑन दिस लाइंस, चलो इसको छोड़ते हैं हम, चलते हैं हम Highways में कि Highways क्या होता है। Highways are metalled roads connecting distance places. ये क्या करता है, ये मेटल रोड्स होते हैं जो कि बहुत दूर दूर तक के प्लेसेस को कनेक्ट करते हैं। They are constructed in a manner for unobstructed vehicular movement. As such, these are 80 meter wide with separate traffic lanes, bridges, flyovers and dual carriageways to facilitate uninterrupted traffic flow. तो इसमें क्या होता है, ये 80 मीटर वाइड होते हैं Highways जो होते हैं, और इनमें सेपरेट ट्रैफिक लेन्स होते हैं ताकि जो फैसिलिटीज़ है वो बेटर प्रोवाइड हो सके। In developed countries every city and port town is linked through highways. अगर हम डेवलप्ड कंट्रीज़ की बात कर ले तो जितने भी सिटीज़ हैं, पोर्ट टाउन है, सारे के सारे Highways से कनेक्टेड होते हैं। आगे है North America highway density is high. North America में हमने पहले ही पढ़ा कि कितना था हमारा परसेंटेज, 33% पूरा था, पूरे वर्ल्ड का 33% नॉर्थ इंडिया में ही है Roadways का। तो क्या है यहाँ पे डेंसिटी काफ़ी ज़्यादा हाईवे का हाई है। About 0.6 kilometre per square kilometre every place is within 20 kilometre distance from highway. जितने भी प्लेसेस है वो क्या है, हाईवे से सिर्फ 20 किलोमीटर की दूरी पे ही है। Cities located on the Pacific coast are well connected with those of Atlantic coast is. तो जो पैसिफिक कोस्ट है वेस्ट में वो काफ़ी अच्छे से कनेक्टेड है किससे, जो ईस्ट में अटलांटिक कोस्ट है उससे। Likewise the cities of Canada in north are linked with those of Mexico in south. जो कनाडा का सिटी है वो किससे कनेक्टेड है, मैक्सिको के सिटी से कनेक्टेड है। कनाडा का नॉर्थ सिटी मैक्सिको के साउथ सिटी से कनेक्टेड है बहुत अच्छे से, वो भी हाईवे के थ्रू। आगे जो है हमारा वो क्या देखते हैं, अब हमारा trans Canadian highway links Vancouver in British Columbia to St. John City in Newfoundland East Coast and the Alaskan Highway links Edmonton, Canada to Anchorage, Alaska. ये क्या है, ये सारे लिंक्स है जो कि कनेक्ट करते हैं एक दूसरे से। तो यहाँ पे हम बेसिकली देख रहे हैं कि एक जो कंट्री है वो दूसरी कंट्री से क्या हो रहा है, कनेक्ट हो रहा है हाईवे के through. The Pan American Highway, a large portion of which has been constructed, will connect the countries of South America, Central America and USA, Canada. जो पैन अमेरिकन हाईवे है वो किस किस से कनेक्टेड है, तो वो कनेक्टेड है साउथ अमेरिका से, सेंट्रल अमेरिका से, यूएसए से और कनाडा से। The trans continental Stuart Highway connects Darwin North Coast and Melbourne via Tennant Creek and Alice Spring in Australia.